Hello everyone, my name is Manish. मैं इस वीडियो पर बात करने वाला हूं छत्तीसगढ़ बोर्ड कक्षा सातवीं मासिक आकलन जुलाई 2023 का उत्तर इस वीडियो पर बताने वाला हूं। तो वीडियो को लाइक, शेयर और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले। इसका पीडीएफ वेबसाइट पर मिलेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन पर, तो जाकर वहां से पीडीएफ को डाउनलोड करें। माह जुलाई 2023 कक्षा सातवीं विषय विज्ञान का मासिक आकलन उत्तर। वस्तुनिष्ठ प्रश्न, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। ध्रुवीय भालू का मुख्य भोजन डैश है। उत्तर आएगा इसका सील। प्रकाश संश्लेषण में पौधे डैश गैस का उपयोग करते हैं। उत्तर आएगा CO2 carbon dioxide. जल को प्रदूषित करने वाले पदार्थ को खालिस्तान कहते हैं। उत्तर आएगा प्रदूषक। उसके बाद है अति लघु उत्तरीय प्रश्न, अनुकूलन क्या है? चौथा। पांचवा, हिमांक क्या होता है? खाद्य श्रृंखला की शुरुआत कहाँ से होती है? ये दो अंक वाले प्रश्न। लघु उत्तरीय प्रश्न, आसुत जल किसे कहते हैं और इसका उपयोग क्या है? जीवन की मूलभूत तीन आवश्यकता क्या है? दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, इस कथन को विलायक व विलेय पदार्थ बताओ। शरबत में नमक का घुला होना। उसके बाद प्रोजेक्ट कार्य, खाद्य श्रृंखला बनाओ, मेढक, बड़ी मछली, सांप, काई, बगुला, छोटी मछली। ध्रुवीय भालू का मुख्य भोजन सील है। प्रकाश संश्लेषण में पौधे डैश गैस का उपयोग करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड। जल को प्रदूषित करने वाले पदार्थ को प्रदूषक कहते हैं। अनुकूलन क्या होता है? अनुकूलन जीवों में होने वाला ऐसा परिवर्तन है जो उन्हें अपने वातावरण में बेहतर ढंग से जीवित रहने और प्रजनन करने में मदद करते हैं, अनुकूलन कहलाता है। हिमांक क्या होता है? हिमांक किसी पदार्थ का वह तापमान होता है जिस पर वह ठोस पदार्थ में बदल जाता है। तो पानी का हिमांक, जल का हिमांक जीरो डिग्री सेल्सियस होता है। खाद्य श्रृंखला की शुरुआत पेड़ पौधों से होता है। आसुत जल किसे कहते हैं? आसुत जल वह जल है जिसे आसवन की प्रक्रिया के माध्यम से शुद्ध किया गया है। आसवन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें पानी को उबालकर उसकी भाप को एकत्रित किया जाता है और फिर भाप को ठंडा करके संघनित किया जाता है। इस प्रक्रिया में पानी की सभी अशुद्धियाँ दूर हो जाती है, जिससे आसुत जल प्राप्त होता है। आसुत जल का उपयोग विभिन्न क्षेत्रों में किया जाता है, जिनमें शामिल है प्रयोगशालाओं में प्रयोग के लिए, दवाइयों के निर्माण के लिए, सौर ऊर्जा संयंत्रों में। जीवन की तीन मूल आवश्यकताएं भोजन, खाद्य से ऊर्जा और पोषण प्राप्त होता है जो शरीर की विकास और कार्य क्षमता के लिए आवश्यक है। जल, पीने के लिए जल जीवन का महत्वपूर्ण स्रोत होता है और विभिन्न कार्यों के लिए भी आवश्यक है। वायु, श्वास लेने के लिए वायु आवश्यक है जो शरीर के विभिन्न अंगों को शुद्ध और सही काम करने में मदद करता है। इस कथन को विलायक व विलेय पदार्थ बताओ। शरबत में नमक का घुला होना एक विलयन है। विलयन में विलायक और विलेय पदार्थ होते हैं। विलायक वह पदार्थ होता है जो अधिक मात्रा में होता है, विलेय वह पदार्थ होता है जो कम मात्रा में होता है। शरबत में पानी विलायक है और नमक विलेय पदार्थ है। पानी नमक को घोलकर उसे एक विलयन बनाता है। काई, काई को कौन खाता है? छोटी मछली, छोटी मछली को बड़ी मछली, बड़ी मछली को सांप, सांप को बगुला। इस तरह से आपका ये खाद्य श्रृंखला बनेगा। काई छोटी मछली, छोटी मछली को बड़ी मछली, बड़ी मछली को सांप और बगुला। इस तरह से आपको उत्तर करना है। Thanks for watching, subscribe the channel, thank you so much.